हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा यदि आपकी गाय, भैंस, कटिया, बच्छिया या हिपर यदि पहली बार हीट में आती हैं तो उनको एआई व नेचुरल Garbhadan करवाना सही है या गलत, करवाना चाहिए या नहीं, इसके बारे में आज आपको डिटेल से बताया जाएगा। यदि वीडियो लंबी भी होगी तो वीडियो को आप स्किप करके मत देखना, वीडियो को आप पूरी देखना। यदि वीडियो पूरी देखेंगे तो आपको पूरा प्रॉपर नॉलेज मिलेगा, क्योंकि बहुत से ऐसे पशुपालकों की शिकायत रहती है कि हमारा पशु पहली बार हीट में आता है और उसकी हम एआई व नेचुरल Garbhadan करवा लेते हैं, वह पशु कंसीव नहीं हो पाता है। तो डिटेल से बता दिया जाएगा। यदि जो अभी भी इस चैनल पर जो नए आए हैं तो पहले आप इस चैनल को Subscribe जरूर कर लें, जो लाल वाला बटन आपको दिख रहा है उसको दबा लें, साथ में आप बेल आइकन को भी दबाएं और उसमें जो ऑल वाला ऑप्शन आता है उसको दबाएं ताकि भविष्य में आने वाली हर प्रकार की वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहे। देखो, यदि आपका पशु यदि पहली बार हीट में आता है, यदि फर्स्ट है, जो छोटी कटिया बच्ची हैं यदि वो हीट में आती हैं तो आपको क्या करना चाहिए। यदि कटिया बच्चे हीट में आ रही हैं फर्स्ट पर, तो आपको फर्स्ट हीट उनकी देखनी चाहिए। फर्स्ट हीट देखने के बाद में क्या है कि यदि वो बीस इक्कीस दिन बाद में सेकंड बार हीट में आती हैं तो आपको यदि सेकंड हीट में आएगी तो वो प्रॉपर हीट में आएंगी, प्रॉपर हीट में आएंगे तो उसका कंसीव होने का ज़्यादा चांस रहेगा। इसी प्रकार यदि दुधारू पशु है, पहली बार हीट में आता है ब्याने के बाद में, ब्याने के बाद में यदि पैंतालीस दिन के भीतर भीतर यदि पहली बार हीट में आ जाता है, तीस दिन पैंतालीस दिन के बीच में, तो आप उसको एक हीट टालिए और इक्कीस दिन बाद में यदि आपका पशु फिर हीट में आता है तो इसमें क्या है, यदि आप फर्स्ट हीट टालेंगे तो यदि जैसे दुधारू पशु है तो उसमें क्या है कि यदि किसी भी प्रकार का ये जो वेजाइनल में यदि किसी प्रकार का कोई इन्फेक्शन ना हो तो वो डिस्चार्ज के साथ क्या है कि बाहर फेंक देता है। और यदि आपका पशु दूसरी बार हीट में आएगा, देखो दूसरी बार हीट में आएगा तो वो प्रॉपर हीट में आएगा। देखो सबसे ज़्यादा ये चांस रहते हैं कि जैसे यदि दस पशु है, यदि आपने दस पशु में यदि जैसे फर्स्ट हीट में आई है और उसने आपने आपने यदि एआई व यदि नेचुरल Garbhadan यदि करवा लिया है तो उनमें कम से कम आपको पचास परसेंट ही रिजल्ट मिल पाता है। यानी पांच गायें ऐसी हैं, गाय या कटिया बच्ची हैं जो कंसीव कर लेती हैं और पांच कंसीव नहीं कर पाती हैं। तो आप इस बात का ज़रूर ध्यान रखें, जब भी यदि फर्स्ट हीट में आती हैं तो उस हीट को टाल दें, बिल्कुल भी आप न करें। दूसरी बार हीट में आती हैं, यदि दूसरी बार भी यदि प्रॉपर हीट में नहीं आती, आपको लग रहा है कि आपका पशु प्रॉपर डिस्चार्ज नहीं दे रहा है, यानी प्रॉपर हीट में नहीं आ रहा है, और जैसे यदि कटिया बच्चे यदि वो बोलेंगी, आपको ये देखना चाहिए कि फर्स्ट हीट में नहीं बोल रही है तो सेकंड हीट में बोलेंगी। यदि सेकंड हीट भी आप देख सकते हैं डिस्चार्ज दे रही हैं, अच्छा ज़्यादा नहीं बोल रही हैं तो थर्ड देखना। यदि थर्ड में नहीं बोल रही हैं, डिस्चार्ज दे रही हैं, तो आप उसका क्या है कि उसमें आप एआई भी करवा सकते हैं और उसका नेचुरल Garbhadan भी करवा सकते हैं फर्स्ट कटिया बच्चे, ताकि वो यदि आप फर्स्ट हीट में यदि आप उनकी एआई करवाते हैं या नेचुरल Garbhadan करवाते हैं और फिर यदि वो ठहर नहीं पाती हैं तो सेकेंड बार करवाते हैं तो उसमें इन्फेक्शन होने के ज़्यादा चांस रहते हैं। इन्फेक्शन होने के ज़्यादा चांस रहते हैं और वो पशु के की रिपीट ब्रीडिंग में चले जाते हैं। तो रिपीट ब्रीडर का सबसे मेन समस्या है कि आपका पशु Heat mein नहीं आ रहा है, तो प्रॉपर Heat mein नहीं आ रहा है, उसमें आप उस पशु की क्या है कि आप एआई व नेचुरल Garbhadan आप यदि करवा लेते हैं। नेचुरल तो कई बार होता है कि यदि आपका पशु प्रॉपर Heat mein आता है तभी होता है, लेकिन कई बार आप ज़्यादातर एआई करवा लेते हैं, तो आप इनसे बचें, फर्स्ट Heat टालें, बहुत फायदा होगा आपके पशु को। तो सपोज करो बहुत सी इस प्रकार के मेरे पास अब ऐसे क्वेश्चन भी आएंगे कि यदि फर्स्ट बार Heat यदि हम टाल देते हैं तो पशु Heat mein ही नहीं आते हैं, क्योंकि ये फील्ड का नॉलेज है जो मैं फील्ड में देखता हूँ, फर्स्ट Heat mein आ जाते हैं, बाद में Heat mein नहीं आते हैं वो पशु बिल्कुल भी। तो आपको ये देख लेना चाहिए कि उन पशु में ओव्यूलेशन नहीं बन पा रहा है, यानी वो प्रॉपर Heat mein नहीं आ रहा है। यदि फर्स्ट Heat टल गई, बाद में यदि इक्कीस दिन बाद में Heat mein नहीं आ रहा है तो आप कम से कम पच्चीस तीस दिन का आप देखें। यदि पच्चीस तीस दिन के बाद में भी यदि पशु Heat mein नहीं आ रहा है तो Heat mein laane के लिए आप उन पशुओं को इंजेक्शन का सहारा ले सकते हैं। यदि आपके नज़दीक यदि कोई पशु चिकित्सक है तो उसे इंजेक्शन का सहारा लें। इंजेक्शन का सहारा कौन सा लेना है, जिस प्रकार से आपको क्लोप्रेस्टिनोल साल्ट के जो इंजेक्शन आते हैं, जिस प्रकार से ये वेटमेट है या प्रगमा है जो अदर कंपनी का है जिसके अंदर साल्ट आता है क्लोप्रेस्टिनोल, या इस इंजेक्शन के बारे में मेरे चैनल पर एक डिटेल से भी वीडियो बनी हुई है, वो भी आप जाकर के देख सकते हैं। इसी प्रकार आप यदि ये इंजेक्शन है तो उपयोग में ले सकते हैं। इसी प्रकार यदि आप ये ल्यूटालाइज का भी प्रयोग कर सकते हैं, जिस प्रकार से ल्यूटालाइज आता है जो डोनोप्रोस्ट साल्ट का जो इंजेक्शन आता है, वैसे ल्यूटालाइज इंजेक्शन के बारे में मेरे चैनल पर वीडियो बनी हुई है। ये कब प्रयोग करना है, यदि आपका पशु फर्स्ट Heat mein आपने देख लिया कि Heat आई और सेकंड में यदि आप पच्चीस दिन निकल गए, तीस दिन निकल गए, फिर भी यदि पशु Heat mein नहीं आ रहा है तो आपके जो नज़दीक पशु चिकित्सक है इसमें क्लोप्रोस्टेनोल या डोनोप्रोस्ट साल्ट का यदि कोई भी इंजेक्शन है वो आप उस पशु को लगवा लें। वेट में दो एम एल लगवा लें, डोनोप्रोस्ट जो ल्यूटालाइज है वो पाँच एम एल इंट्रामस्कुलर लगवा लें। और ये लगाने के बाद में आपको क्या करना है कि बहत्तर घंटे बाद आपको जिस प्रकार से ये बुरसेलिन के जो साल्ट के इंजेक्शन है, जिस प्रकार से गायनारिच है, ये आप उस पशु को ढाई एम एल लगा सकते हैं, या जिस प्रकार से एसोर्ड है जो केरस कंपनी अदर जो ये साल्ट के रिसेप्टाल है, ये इंजेक्शन आप बहत्तर घंटे बाद में उस पशु को ढाई एम एल से लेकर के आप पाँच एम एल तक भी प्रयोग कर सकते हैं। यदि आपका पशु का बहुत ज़्यादा बॉडी वेट है, यदि आपके पशु में ज़्यादा समस्या है तो ये लगा सकते हैं। ये लगाने के बाद में आपको क्या करना है, जिस प्रकार से ये इंजेक्शन लगाया और ये इंजेक्शन लगाने के बाद में कौन सा इंजेक्शन, फर्स्ट आपने वेट मेट वो लगा दिया, बहत्तर घंटे बाद में आपने ये इंजेक्शन लगा दिया, कौन सा, जो गायनारिच या ये कोई सा भी बुरसेलिन साल्ट का इंजेक्शन है वह लगा दिया। और उसके लगाने के बाद में छः घंटे से लेकर के अठारह घंटे के बीच में, यानी छः घंटे से लेकर अठारह घंटे के बीच में आप एआई करवा लें। यदि आपके पास नज़दीक यदि कोई पशु चिकित्सक, सहायक पशु चिकित्सक, एआई वर्कर है तो उससे आप एआई ज़रूर करवा लें। अब एआई करवा लेंगे तो आपको देखना होगा कि एआई करवाने के बाद में यदि आपका पशु 20-21 दिन या 35 दिन बाद में नहीं आ रहा, यदि आपको कोई सिम्टम्स ऐसे दिखाई नहीं दे रहे हैं तो उसकी आप चेक जरूर करवा लें। 35 दिन बाद में यदि आपके पास कोई अच्छा पशु चिकित्सक है, यदि वो अच्छी पीडी करना जानता है तो 35 दिन बाद में आप उस पशु को चेक जरूर करवा लें कि पशु प्रेग्नेंट है या नहीं, ये ज़रूर जान ले। ये इंजेक्शन लगाने के बाद में 35 दिन से लेकर के बाद में 60 दिन के बीच या 90 दिन के बीच यदि कोई भी यदि आपको डाउट लगे तो जांच जरूर करवा ले। वो भी जांच के आपको सिर्फ पीडी करवानी है, पीडी जरूर करवा। अब पीडी कैसे करनी है उसके बारे में मेरे चैनल पर एक वीडियो बनी हुई है कि पीडी कैसे करनी चाहिए, वो भी आप जा करके देख सकते हैं। तो आपको पीडी कराने के बाद में आपको कन्फर्म हो जाएगा कि आपका पशु ठहर गया है या नहीं। इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखना ये इंजेक्शन लगाने के बाद में। यदि आप अच्छी तरह से यदि आप एक्सटर्नल पहचान सकते हैं सिम्टम्स के आधार पर कि ये पशु ठहर गया है तो वो अच्छी बात है। यदि नहीं पहचान पाते हैं तो यदि आपके मन में यदि कोई संकोच है तो उसकी पीडी ज़रूर करवा लेना। पीडी भी आप अच्छे जो अनुभवी हैं उनसे पीडी करवाएं। देखो आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे कि यदि आपका पशु पहली बार हीट में आता है तो उसको एआई करवानी चाहिए या नहीं, डिटेल से बता दिया गया। यदि नहीं आता, हीट में नहीं आता है, सेकंड बार हीट में आता है तो आप उसकी एआई करवा सकते हैं। थर्ड, यदि सेकंड भी टल जाती है तो आप थर्ड बार भी एआई करवा सकते हैं या नेचुरल करवा सकते हैं। यदि बाद में यदि आपका पशु हीट में आना बंद हो जाता है तो ये ऑप्शन के तौर पर जो मैंने ये इंजेक्शन बताए, ये इंजेक्शन आपके नज़दीक जो पशु चिकित्सक है उनसे आप ज़रूर लगवा लें, आपका पशु हीट में भी आ जाएगा और ठहर भी जाएगा। यदि आपको इस तरह की यदि वीडियो अच्छी लगी है तो नीचे जाके आप कमेंट में लिखें। मेरी वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ, पशुपालकों के साथ और मेरे जितने भी वेटरनरी स्टूडेंट हैं उनके साथ आप इस वीडियो को जितना हो सके शेयर करें। मेरी वीडियो को आप लाइक करें, आपके लाइक से मेरे को मोटिवेशन मिलता है और मैं आपके लिए अच्छी से अच्छी और नॉलेजेबल वीडियो आपके लिए हर समय ऐसे लाता रहूँगा। इसी तरह से आप मेरी वीडियो देखते रहें, इसी तरह से आप मेरे को प्यार देते रहें। थैंक्स, धन्यवाद।